नमस्कार दोस्तों, मैं विकास कुमार फिर से पेश हूँ मेरे YouTube channel Vikas Yadav science classes में। दोस्तों आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद, आप आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया और लाइक किया। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं अपने ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम के लास्ट टॉपिक पे, जिसका नाम है लिम्फेटिक सिस्टम। लिम्फेटिक सिस्टम भी एक प्रकार का ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम का ही पार्ट है, या इसे अपन बोल सकते हैं शरीर का दूसरा सर्कुलेटरी सिस्टम भी बोल सकते हैं इसे। लिम्फेटिक सिस्टम जो होता है उसका मतलब है लसिका तंत्र, और लसिका तंत्र से मतलब है कि जब ब्लड जो होता है अपना, जब सेल्स तक नहीं पहुंच पाता, जो ब्लड है अपना वो सेल्स तक नहीं पहुंच पाता, तो सेल्स तक पहुंचाने के लिए या फिर कैपिलरी जो होती है, अपने पढ़ा था ब्लड ट्यूब्स जो होती है थ्री टाइप्स की होती है, एक होती है आर्टरीज, एक होती है वेंस और एक कैपिलरीज, मतलब धमनी, शिरा और केशिकाएँ। जब केशिकाएँ सेल्स तक या कैपिलरीज सेल्स तक नहीं पहुँच पाती तब क्या होता है, उनके बीच में कुछ बाहर थिन ट्यूबल्स जो होती है वो फंक्शन करती है, जिन्हें कहा जाता है लिम्फ वेसल्स, जिन्हें कहा जाता है लिम्फ वेसल्स। और इन लिम्फ वेसल्स के अंदर जब सर्कुलेट होने वाला जो सब्सटेंस है उसे कहा जाता है लसिका या लिम्फ बोला जाता है। मतलब इन नलिकाओं के अंदर, लसिका वाहिनियों के अंदर बहने वाले तरल पदार्थ को कहा जाता है लसिका। दोस्तों लिम्फ सिस्टम जो होता है, लिम्फेटिक सिस्टम जो होता है वो क्या होता है, थ्री टाइप्स के कंपोनेंट से क्या होता है, कंसिस्ट होता है। इसमें थ्री टाइप्स के जो सब इसमें पार्ट्स पाए जाते हैं जिनसे मिलकर ये बना होता है। एक होता है लिम्फ है, एक सेकंड है लिम्फ वेसल्स है और लास्ट है लिम्फ नोड्स। इन तीन प्रकार की, तीन प्रकार के कारकों के द्वारा क्या होता है, अपना लिम्फेटिक सिस्टम फॉर्म होता है। अच्छा दोस्तों बात करने वाले इसके बाद दोस्तों सबसे पहले है लसिका या लिम्फ। जैसे अपने ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम के अंदर जो ब्लड पाया जाता है, ब्लड या प्लाज्मा जो होता है, सेम वैसी उसी प्रकार से क्या पाया जाता है, लिम्फेटिक सिस्टम के अंदर लिम्फ प्रेजेंट होता है। अच्छा बात करते हैं रक्त, इसमें सबसे पहले दे रखा है अपने को रक्त कोशिकाओं में दाब के कारण छना हुआ तरल जो लसिका वाहिनियों में बहता है लसिका कहलाता है। मीन्स मीन्स लिम्फ क्या होता है, देखो जो कैपिलरीज आती है उस कैपिलरीज की जो थिन वॉल जो होती है उसे कहा जाता है एंडोथीलियम। केशिकाओं की जो दीवार होती है उसे कहा जाता है एंडोथीलियम। और एंडोथीलियम जो दीवार होती है उसके अंदर क्या होता है, प्रेशर से क्या होता है, जो अपना प्लाज्मा जो होता है वो छनकर क्या हो जाता है, बाहर निकल जाता है, मतलब सेल्स तक या टिश्यूज तक पहुंचता है। तो जो छना हुआ पदार्थ जो होता है उसे कहा जाता है लसिका या लिम्फ। अच्छा बात करते हैं थोड़ा सा प्लाज्मा और लिम्फ में थोड़ा सा डिफरेंस होता है, तो ये दे रखा है यह रक्त प्लाज्मा की तरह ही होता है, यह रंगीन होता है मतलब कलरलेस होता है। दूसरा क्या होता है, अल्प पारदर्शी होता है, कलरलेस होता है। और दूसरा इसके अंदर क्या होता है, क्लियर सीन नहीं होता। और आगे देखते हैं ट्रांसपेरेंट नहीं होता, मीन्स मीन्स ये बोल सकते हो आप। नेक्स्ट इसके बाद में दे रखा है क्षारीय होता है, थोड़ा बेसिक नेचर में होता है। इसके अलावा बात करते हैं आरबीसी और प्लेटलेट्स एब्सेंट होती है। आपको पता है तो प्लाज्मा के अंदर क्या होता है, 99% क्या होती है, उसमें आरबीसी होती है, जबकि आपके वन परसेंट के अंडर अंडर क्या होती है, आपके प्लेटलेट्स प्रेजेंट होती है। तो लेकिन आपके पता है लिम्फ सिस्टम में जो लिम्फ जो होता है उसके अंदर क्या होती है, आरबीसी और प्लेटलेट्स क्या होती है, एब्सेंट होती है। इसके अलावा बात करते हैं प्रोटीन, जिसको बोल सकते हो अनडिजोल्व जो प्रोटीन होती है, अनडिजोल्व प्रोटीन, ठीक है। इसके अलावा कैल्शियम है, फॉस्फोरस है, ये सारे आयन जो होते हैं ये कम होते हैं, जबकि उत्सर्जी पदार्थ जो होते हैं, उत्सर्जी पदार्थ जो होते हैं वो अधिक मात्रा में पाए जाते हैं।
इसका रीज़न ये होता है कि जो मेटाबॉलिक रिएक्शंस होती है माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर, उनसे जो फॉर्म होने वाला जो आपसे अननेसेसरी सब्सटेंस जो होता है वो क्या होता है, सबसे पहले क्या होता है, लिम्फ में आता है, लिम्फ वेसल्स में आता है, इसलिए यहाँ पर जो अननेसेसरी या जो रिमूवल वेस्टेज जो है उनकी क्वांटिटी ज़्यादा बढ़ जाती है, तो इसलिए उससे जो पदार्थ यहाँ पर अधिक मात्रा में हो जाते हैं। आगे बात करते हैं तीसरा इसका पार्ट, सेकंड इसका पार्ट आता है लसिका वाहिनियाँ, लिम्फ वेसल्स, इसकी बात करने वाले हैं लिम्फ वेसल्स के बारे में। तो दोस्तों देखते हैं लिम्फ वेसल्स के बारे में। लिम्फ वेसल्स का मतलब होता है जिन ट्यूबल्स के अंदर लिम्फ जो होता है, लसिका जो होता है वो सर्कुलेट होता है, उन्हें कहा जाता है लिम्फ वेसल्स कहा जाएगा, सीधी सी बात है। तो यह सिराओं की तरह होता है। किसकी तरह होता है यह? सिराओं की तरह। अच्छा, सिराओं से मतलब क्या है यहाँ पर, मतलब ये वेंस की तरह होता है, और वेंस से मतलब यहाँ होता है, तो बात कर रहे थे हम कि ये सिराओं की तरह होती है, मतलब वेंस की तरह क्या होती है, लिम्फ वेसल्स होती है। अच्छा, सिराओं की तरह क्यों होती है? क्योंकि रीज़न ये होता है कि जो सिराओं के अंदर जो ट्रांसफ़र जो होता है, मतलब ब्लड का जो सर्कुलेशन होता है वो ऑर्गन से, जैसे मान लीजिए कोई ऑर्गन है बॉडी का और ये मान लीजिए सपोज that ये कोई हार्ट है, तो यहाँ ऑर्गन से क्या होता है, ब्लड क्या होता है, ब्लड का ट्रांसफर जो होता है किस तरफ होता है, हार्ट की तरफ होता है। तो इनमें भी क्या होता है, ब्लड का जो ट्रांसपोर्टेशन जो होता है या जो मतलब ब्लड का जो मूवमेंट होता है वो क्या होता है, सेल्स टिश्यू से क्या होता है, हार्ट की तरफ होता है। इसलिए ये क्या इनको बोल सकते हैं कि ये वेंस की तरह एक्ट करती है। अच्छा, बात करते हैं दोस्तों इसके बाद में रक्त जो होता है, रक्त इसमें मूवमेंट भी दे रखा है आपको, रक्त हमेशा अंगों की ओर बहता है, अंगों से हार्ट की ओर बहता है। सॉरी यहाँ गलत लिखा हुआ है, हार्ट जो होता है हमेशा अंगों से हार्ट की ओर बहता है, पर दाब का मान मान सिराओं से भी कम होता है, मतलब वैन से इनमें प्रेशर जो होता है, प्रेशर जो आ, आ, मतलब प्रेशर जो प्रोड्यूस होता है, मतलब इनके अंदर प्रेशर का मान जो होता है वो क्या होता है, वेंस के अंदर जो प्रेशर होता है उससे बहुत कम होता है। अच्छा, बात करते हैं इनके प्रकार के टाइप्स के बारे में। लिम्फ वेसल्स जो होती है वो लिम्फ वेसल्स टू टाइप्स की होती है। अच्छा, बात करते हैं लिम्फ वेसल्स जो होती है टू टाइप्स की होती है, एक होती है डोर्सल्स वेसल्स और एक होती है राइट लिम्फ वेसल्स, मतलब वक्षीय वाहिनी और दाईं लसिका वाहिनी। अच्छा, बात करते हैं ये जो आपकी जो डोर्सल्स जो होती है, डोर्सल्स वेसल्स वेसल्स जो होती है वो कहाँ कहाँ होती है? ये सिर के दाएँ भाग में, मतलब सिर भाग का जो दायां पोर्शन होता है उसके अंदर चेस्ट के अंदर होती है। इसके अलावा पश्चपाद मतलब फोर लिम्ब बोल सकते हो आप इसे, मतलब पैरों के अंदर होती है। अग्र लिम्ब मतलब हाथ जो होते हैं, हैंड्स होते हैं, इनके अंदर होती है। उधर मतलब स्टोमक अपन बोल सकते हैं, स्टोमक पे होती है। इसके अलावा बात करते हैं या एब्डोमेन भी बोल सकते हैं इसे, एब्डोमेन सही रहेगा, एब्डोमेन पे होती है। इसके अलावा श्रोणी भाग जो होता है, पेल्विक पार्ट जो होता है, पेल्विक पार्ट पे पाई जाती है। तो मैं बता दूं आपको कि यह सिर के दाएं भाग, वक्ष भाग, पश्चपाद, अग्रपाद, उदर और श्रोणी भाग पर पाई जाती है। इट्स मीन आप ये बोल सकते हो कि जो डोर्सल वेसल्स वेसल्स जो होती है वो क्या होती है, राइट पोर्शन ऑफ हेड, इसके अलावा होती है आपके चेस्ट पे, इसके अलावा जो हिंड लिम्स होते हैं, हिंड लिम्स है, फोर लिम्स है, इसके अलावा एब्डोमेन है, इसके अलावा पेल्विक पार्ट जो होते हैं बॉडी के, इनके ऊपर क्या पाई जाती है आपकी वक्षीय वाहिनियाँ या फिर आपकी डोर्सल वेसल्स होती है। अच्छा, दूसरी सेकंड जो होती है वो उसका नाम होता है दाई लसिका वाहिनी, इसका मतलब बोल सकते हो राइट Lymph vessels right left lymph vessels जो प्रेजेंट होती है गिरवा भाग में प्रेजेंट होती है, मतलब नेक पोर्शन में, गर्दन भाग में पाई जाती है। अच्छा दोस्तों, यहाँ तक बात करनी है अपने लिम्फ वेसल्स जो होती है उनके टाइप्स के बारे में। अब बात करने वाले हैं जो इसका थर्ड पोर्शन जो होता है लिम्फेटिक सिस्टम का जो थर्ड पार्ट होता है वो होता है आपका लसिका पर्व। पर्व से मतलब होता है या गांठ या नोड। तो अब बात करते हैं लिम्फ नोड्स से। तो लिम्फ नोड्स के बारे में पढ़ते हैं दोस्तों। लिम्फ नोड जो होती है, लिम्फ नोड जो है, लिम्फ नोड के बारे में बात करते हैं। लिम्फ नोड जो होती है उन, जैसे मान लीजिए कोई लिम्फ वेसल्स है, उन लिम्फ वेसल्स के अंदर कई जगह क्या पाई जाती है, गांठें पाई जाती है, उन्हें कहा जाता है लिम्फ नोड्स। और लिम्फ नोड्स से क्या अंदर क्या होता है, लिम्फोसाइट जो सेल्स जो होती है उनका फॉर्मेशन ज़्यादा होता है। अच्छा तो बात करते हैं लिम्फ लिम्फोसाइट कोशिकाओं की उपस्थिति के कारण कौन से सेल्स, लिम्फोसाइट जो एक प्रकार की डब्ल्यू होती है के कारण लसिका गांठ वाहिनियों में गांठें पाई जाती है। लसिका वाहिनियाँ जो होती है, लिम्फ वेसल्स जो होती है उनके अंदर क्या पाई जाती है, प्रेजेंट होती है, नोड्स प्रेजेंट होती है, इसलिए इसको लिम्फ नोड्स बोला जाता है। अच्छा मैं बता दूं कि लिम्फोसाइट जो सेल्स होती है वो यहाँ फॉर्म होती है इन नोड्स के अंदर, लिम्फ नोड्स के अंदर क्या होती है, लिम्फ नोड्स के अंदर लिम्फोसाइट जो सेल्स होती है, मतलब एक प्रकार की डब्ल्यू जो होती है वो क्या होती है, यहाँ पर फॉर्म होती है। अच्छा सबसे बात ज़्यादा पाई जाती है ये कहाँ पाई जाती है, सिर पे पाई जाती है, हेड पार्ट पे, गर्दन में, बगलों में, रागों में, बड़ी रुधिर वाहिनियों के समीप में पाई जाती है। मतलब जब बड़ी ब्लड ट्यूबल्स जो होती है, जैसे आर्टरीज एंड वेंस जो होती है बड़ी बड़ी, उनके पास में पाई जाती है, हेड पार्ट पे पाई जाती है, नेक पोर्शन पे पाई जाती है, आर्म पिट होती है उसमें पाई जाती है, ठीक है। या फिर जो अपने जैसे टेस्टिस जो है, टेस्टिस या जो ओवरी होता है, टेस्टिस के दोनों तरफ बोल सकते हो आप, साइड वाले पोर्शन में पाई जाती है, पैरों के समीप में। अच्छा बात करते हैं एक प्रकार से एक क्वेश्चन पूछा जाता है, टॉन्सिल्स क्या होता है, टॉन्सिल्स क्या होता है। आपको याद रहे दोस्तों, टॉन्सिल्स जो होता है वो भी एक प्रकार का क्या है, लिम्फ नोड्स है। टॉन्सिल्स भी क्या है, एक प्रकार के लिम्फ नोड्स है, तो ये याद जरूर रखें। टॉन्सिल्स जो होते हैं, अधिकतर जो टॉन्सिल्स होते हैं वो गर्दन वाले नेक पोर्शन पे पाई जाते हैं, तो टॉन्सिल्स जो होते हैं वो भी क्या होते हैं, लिम्फ नोड्स ही होती है। दोस्तों बात करने वाले हैं अपन हार्ट एंड हार्ट से रिलेटेड जितने भी डिजीज़ होते हैं या ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम से संबंधित जितने भी डिजीज़ हैं उनके बारे में बात कर लेते हैं कि कौन कौन सी डिजीज़ होती है वो हार्ट से रिलेटेड होती है या फिर ब्लड से रिलेटेड होती है। अच्छा बात करते हैं यहाँ सबसे पहले ब्लड फर्स्ट डिजीज़ दे रखी है, वो दे रखी है आपकी हाइपर टेंशन। हाइपर टेंशन इसके बारे में हालांकि अपन पहले बात कर चुके हैं, लेकिन फिर से और कर लेते हैं। हाइपर टेंशन मैंने कहा था साइंस के अंदर दो वर्ड आते हैं, एक हाइपर और एक हाइपो। हाइपर का मतलब होता है अधिक होना, मतलब इंक्रीज होना, और जब हाइपो होता है उसका मतलब डिक्रीज होना या कम होना। तो हाइपर टेंशन मतलब ज़्यादा ब्लड प्रेशर का बढ़ना, इसका मतलब इसको बोल सकते हैं आप हिंदी में उच्च रक्त, उच्च रक्तचाप। इसका मतलब होता है जैसे मान लीजिए अपने बॉडी के अंदर क्या होता है, ब्लड प्रेशर होता है, उससे अपन बोल सकते हैं शॉर्ट में बीपी। तो बीपी का जो मान जो होता है एक सौ बीस से अस्सी एम एम एच जी जो होता है, ये फिक्स कांस्टेंट अमाउंट है, कांस्टेंट वैल्यू है। तो एक सौ बीस से अस्सी एम एम एच जी से अगर ज़्यादा हो जाता है तो अब क्या कहला जाता है, हाइपर टेंशन कहलाता है। क्या कौन सी डिजीज़ कहलाती है, हाइपर टेंशन कहलाती है। अच्छा बात करते हैं हाइपर टेंशन जो होता है इसका इफेक्ट कौन बॉडी के कौन कौन से पार्ट्स पर पाया जाता है या कौन कौन से बॉडी के पार्ट्स पे होता है। तो सबसे पहले बात करते हैं इसका जो इफेक्ट होता है वो हार्ट पे होता है। ब्लड प्रेशर अगर हाई हो जाता है तो उससे हार्ट पे हार्ट अटैक आने की पॉसिबिलिटी बनी रहती है। इसके अलावा ब्रेन जो होता है, ब्रेन की जो ट्यूबल्स होती है उनका ब्रस्ट होने का खतरा बना रहता है, या फिर अपन बोल सकते हैं ब्रेन के डैमेज होने का खतरा बना रहता है। इसके अलावा जो होती है थर्ड जो होता है थर्ड किडनी है, किडनी पर भी क्या होता है, इसका साइड इफेक्ट पड़ता है। तो सबसे पहली डिजीज़ थी अपनी हाइपरटेंशन, और हाइपरटेंशन का मतलब होता है हाई ब्लड प्रेशर, मतलब उच्च रक्तचाप। इससे क्या होता है, किस किस पे कौन कौन से ऐसे ऑर्गन हैं जिन पे इसकी साइड इफेक्ट होता है, एक तो हार्ट होता है, एक ब्रेन होता है और एक किडनी होती है। अच्छा, बात करते हैं इसके बाद में हार्ट फेलियर के बारे में। हार्ट फेलियर, हार्ट फेलियर से मतलब है हृदय हृदयपात। हृदयपात का मतलब होता है हार्ट के अंदर पेन होना या फिर हार्ट का सही तरीके से कम्प्लीटली फंक्शन नहीं करना। तो बात करते हैं हार्ट फेलियर का मतलब होता है हृदय शरीर के सभी अंगों तक रक्त की आपूर्ति नहीं कर पाता। मतलब हार्ट जो होता है जितना स्ट्रोक या जितना जितना उसका आउटपुट है वन मिनट के अंदर वो उतना कम अपने आप को मेंटेन नहीं कर पाता, और हार्ट जो होता है वो बॉडी को ब्लड सही तरीके से रेगुलर तरीके मतलब एक प्रकार से रेगुलर तरीके से क्या नहीं कर पाता, ब्लड का ट्रांसफ़र नहीं कर पाता या ब्लड को पंप नहीं कर पाता। इस वाली सिचुएशन को कहा जाता है हार्ट फेलियर कहा जाता है। अच्छा, थर्ड डिजीज़ जो आती है वो आती है अपनी एंजाइना। एंजाइना का मतलब होता है हृदयशूल। एंजाइना हृदयशूल, और हृदयशूल जैसे कि आपको पता है, हृदयशूल से मतलब होता है पेन होना। हृदयशूल से मतलब क्या होता है, पेन होना। तो बात करते हैं यहाँ से इसके बारे में। यहाँ दे रखा है कोरोनरी धमनी में है अपना कि एंजाइना क्या होता है। कोरोनरी धमनी में थक्का बनने, आपको पता है हार्ट के पास में एक आर्टरीज होती है जिसका नाम होता है कोरोनरी आर्टरीज। उस कोरोनरी आर्टरीज के अंदर क्या होता है, ब्लड का क्लोट बन जाता है, या तो ब्लड के क्लोट बनने से, या फिर क्या होता है उसके अंदर क्या होता है कंप्रेशन होने से, मतलब उसकी जो ट्यूब की जो वॉल है वो आपस में चिपकने से या पिचकने से भी क्या हो सकता है, संकुचन के कारण क्या होता है, हृदय पेशी जो होती है, हार्ट मसल्स जो होती है, उनमें ब्लड की क्या नहीं हो पाती, ब्लड की आपूर्ति नहीं हो पाती, मतलब ब्लड सप्लाई नहीं हो पाता। मतलब ये बोल सकते हैं आप कोरोनरी आर्टरीज़ के अंदर ब्लड क्लोटिंग होने से, या फिर क्या हो सकता है उसके अंदर उसकी जो मसल्स है, मतलब आर्ट जो आर्टरीज है या ट्यूब जो है उसके अंदर क्या होता है, कंप्रेसर की वजह से क्या नहीं हो पाता, हार्ट जो होता है, हार्ट की मसल्स जो होती है उनके अंदर क्या नहीं होती, ब्लड की सप्लाई नहीं होती। इस कारण से जो डिजीज आती है उसे बोला जाता है एंजाइना। अच्छा, इसका साइड इफेक्ट होता है सीने व कंधे में तीव्र दर्द होता है, सीने के शोल्डर के ऊपर एंड जो शोल्डर के ऊपर, और इसके अलावा बोल सकते हैं आप जैसे चेस्ट है वहाँ पर हार्ट वाले पोर्शन की तरफ, वहाँ पर क्या होता है बहुत हाई अमाउंट में क्या होता है पेन अपने को रियलाइज होता है। अच्छा, बात करते हैं इसका इफेक्ट कब रहता है। एंजाइना का इफेक्ट होता है ज़्यादातर वृद्धावस्था के अंदर, वृद्धावस्था या फिर मध्यावस्था में सबसे ज़्यादा प्रभाव अधिक होता है। मतलब आप ये बोल सकते हैं एवरेज वाले पर्सनस के अंदर या फिर जो लगभग फोर्टी से अबोव वाले जो जितने भी पीपल्स हैं जिनके अंदर क्या होता है ऐसी वाली डिजीज़ आपको देखने को मिलती है। अच्छा, बात करते हैं हर नेक्स्ट डिजीज़ है अपनी हार्ट अटैक। हार्ट अटैक से मतलब है यहाँ मायोकार्डियल इन्फेक्शन। मायोकार्डियल इन्फेक्शन का मतलब होता है जैसे जो हार्ट की जो मसल्स होती है, हार्ट की जो मसल्स हैं, जैसे अपन ने पढ़ा था हार्ट जो मसल्स होती है वो अपन बोल सकते हैं हार्ट की जो मेम्ब्रेन होती है वो थ्री टाइप्स की होती है। एक होती है एपिकार्डियम, मायोकार्डियम एंड एंडोकार्डियम। इन तीनों अगर जो आपकी मसल्स सॉरी तीनों टाइप्स की जो मेम्ब्रेन है अगर इनके अंदर क्या हो जाए, किसी भी प्रकार का अगर कोई भी अगर रेसिस्टेंस प्रोड्यूस हो जाए, अगर कोई दबाव या मतलब अवरोध पैदा हो जाता है तो उसे हार्ट अटैक बोला जाता है। तो बोलते हैं, हम बात करते हैं इसके बारे में। तो कोरोनरी धमनी के अंदर सबसे पहले कोरोनरी धमनी में अवरोध उत्पन्न होने पर, रेसिस्टेंस प्रोड्यूस होने पर, कोरोनरी आर्टरीज के अंदर क्या होता है, रेसिस्टेंस प्रोड्यूस हो जाता है, उस समय क्या होता है, हार्ट अटैक की पॉसिबिलिटी बनी जाती है। अच्छा, इसका इफेक्ट क्या होता है, हृदय पेशी में रक्त की आपूर्ति नहीं होना, मतलब हार्ट की जो मसल्स है उसके अंदर क्या होता है, ब्लड की सप्लाई नहीं हो पाती, और हृदय पेशियों का क्षतिग्रस्त होना, जो हार्ट की मसल्स जो है वो क्या हो जाएगी, डैमेज हो जाएगी और हार्ट अटैक आ जाएगा, जिससे इंसान की मृत्यु तक भी हो सकती है। ये एक गंभीर समस्या है। अच्छा, बात करते हैं अगली डिजीज़ जो आती है वो आती है आपकी कपाटी रोग। कपाटी रोग से मतलब है यहाँ पर कि जो हार्ट के जो वॉल्व जो होते हैं, हार्ट के जितने भी वॉल्व हैं उनका सही तरह सही तरीके से या टाइमली क्या नहीं हो पाना, उनका फंक्शन अपने आप उनका जो होता है वो परफॉर्म नहीं कर पाना, मतलब टाइम पे उनका ओपन नहीं होना, टाइम पे क्लोज नहीं होना, उस समय से एक डिजीज़ या एक डिसऑर्डर आ जाता है, उसे कहा जाता है कपाटी रोग, ठीक है, या फिर डिसऑर्डर या फिर अपन बोल सकते हैं डिजीज़ रिलेटेड वाल्व। तो आगे बात करते हैं हृदय के कपाटों का, इसका रीज़न क्या होता है। हृदय के कपाटों का ठीक तरह से कार्य नहीं कर पाना, मतलब हार्ट के जितने वॉल्स होते हैं उनका सही तरीके से ओपन या क्लोज ना होना, उसे कहा कहा जाता है कपाटी रोग। अच्छा, इफेक्ट इसका क्या होता है, रक्त का विपरीत दिशा में जाना। अगर मान लीजिए कोई, अगर मान लीजिए जैसे ट्राइकस्पिड हो या बाइकस्पिड वॉल्व है, अगर वो सही तरीके सही टाइम पे अगर क्लोज नहीं हो पा रहे तो नहीं हो पाएंगे तो डाइस्ट सिस्टोल के समय क्या होगा, वो सारा का सारा ब्लड वापस से क्या होगा, वेंट्रिकल से ओरिकल में चला जाएगा। तो अपन बोल सकते हैं रक्त का विपरीत दिशा में प्रवाह भी हो सकता है। इसके अलावा नेक्स्ट रीजन इसका शुद्ध व अशुद्ध रक्त का आपस में मिक्स होना, या इसके अलावा जो प्योर इम्प्योर ब्लड जो होता है वो भी क्या हो सकता है, आपस में मिक्स हो सकता है। तो इसके ये क्या हो गए, साइड इफेक्ट हो गए। तो अपनी फिफ्थ नंबर की जो डिजीज़ थी वो कहलाई कपालीय कपाटीय रोग। अब बात करते हैं नेक्स्ट डिजीज़ जो होती है वो होती है अपनी कोरोनरी थ्रोम्बोसिस। कौन सी है दोस्तों, कोरोनरी थ्रोम्बोसिस। अच्छा, कोरोनरी जो होती है वो एक प्रकार की आर्टरी होती है, और आर्टरी के अंदर अगर थ्रोम्बस बन जाता है उस प्रोसेस को बोलते हैं थ्रोम्बोसिस। तो यहाँ बात करते हैं कि कोरोनरी जो आर्टरीज होती है, कोरोनरी आर्टरीज में जो ब्लड का क्लॉट बनने के कारण, कोरोनरी धमनी में रक्त का थक्का बनने के कारण हृदय पेशी में रक्त की आपूर्ति नहीं हो पाती। इस मीन्स ये बोल सकते हैं कोरोनरी जो आर्टरीज होती है उसके अंदर ब्लड का क्लोट बनने के कारण हार्ट की जो मसल्स होती है उनके अंदर ब्लड सप्लाई क्या हो जाती है, स्टॉप हो जाती है। ऐसी वाली सिचुएशन में जो डिजीज होती है उसे बोला जाता है कोरोनरी थ्रोम्बोसिस। मतलब ये थ्रोम थ्रोम्बस की वजह से है, थ्रोम्बस मीन्स ब्लड के क्लोट की वजह से है, इसलिए इसको कोरोनरी थ्रोम्बोसिस बोलते हैं। अच्छा, इसका साइड इफेक्ट क्या होता है, सीने में कंधे में तीव्र दर्द होता है, ये भी अपन बोल सकते हैं एक प्रकार से एंजाइना का ही साइड, एंजाइना की तरह सेम ही है। लास्ट डिजीज़ है अपनी पेरिकार्डियाटिस। लास्ट डिजीज़ अपनी पेरिकार्डियाटिस। पेरिकार्डियाटिस के बारे में बात करते हैं। देखो पेरी का मतलब होता है एक प्रकार से पेरिफेरल एरिया, इस मीन्स ये बोल सकते हैं हार्ट की जो वॉल्व, सॉरी हार्ट की जो वॉल्व्स होती है, वॉल जो है, या अपने बोल सकते हैं हार्ट की जो मेम्ब्रेन जो होती है उनके अंदर क्या होता है, किसी प्रकार के बैक्टीरिया का इन्फेक्शन हो जाता है, उसे बोला जाता है पेरिकार्डियाटिस। तो अपन बोल सकते हैं, देखो दे रखा है इसमें जीवाणुओं के संक्रमण से पेरिकार्डियम परत में सूजन आ जाती है। पेरिकार्डियम इस मीन्स आप पेरिकार्डियम से यहाँ आएगा मतलब होगा एपिकार्डियम, मायोकार्डियम और एंडोकार्डियम, ये थ्री प्रकार की लेयर होती है, उन तीनों को एक साथ बोला जाता है पेरिकार्डियम, या अपन बोल सकते हैं हृदय आवरण भी बोल सकते हैं। तो जीवाणु के संक्रमण से क्या होता है, पेरिकार्डियम परत में क्या हो जाती है, स्वेलिंग आ जाती है, सूजन आ जाती है, मतलब उस, उसका जो आयतन होता है, वॉल्यूम जो होता है वो बढ़ जाता है, तथा पेरिकार्डियल, पेरिकार्डियल द्रव जमा हो जाता है। इस मीन्स पेरिकार्डियल फ्लूइड जो होता है उसके अंदर क्या होता है, डिपोजिट होना, डिपोजिट होना स्टार्ट हो जाता है। It's mean आप ये बोल सकते हैं उसका डायमीटर, सॉरी उसका ये बोल सकते हैं आप उसकी वॉल्यूम बढ़ जाती है, हार्ट की, हार्ट की शेप बढ़ जाती है, या फिर हार्ट का वॉल्यूम बढ़ जाता है, जिससे हार्ट का आकार बढ़ जाता है, हार्ट का आकार बढ़ जाता है, जो एक प्रकार से घातक है। घातक मतलब एक प्रकार से बोल सकते हैं ये विटल डिजीज़ भी मानी जा सकती है, जिससे क्या होता है हार्ट अटैक आने की पॉसिबिलिटी भी बनी रहती है। तो दोस्तों यहाँ तक अपन ने बात कर ली हार्ट से रिलेटेड, हार्ट या ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम से रिलेटेड कितनी डिजीज़ थी। तो अपन ने यहाँ बात की सबसे पहले हाइपरटेंशन के बारे में, हार्ट फेलियर के बारे में, एंजाइना के बारे में, हार्ट अटैक के बारे में, कपाटी रोग के बारे में, कोरोनरी थ्रोम्बस के बारे में और पेरिकार्डियाइटिस के बारे में बात कर ली। अच्छा दोस्तों यहाँ से अपना टॉपिक कंप्लीट हुआ। अब जैसे भी हर टॉपिक में अपन लास्ट में क्या करते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में बात कर लेते हैं। वैसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इस पीडीएफ से पढ़ रहे हैं तो अपन ने पहले भी बात कर ली, नोट में बार बार बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दिए गए हैं, लेकिन कुछ विशेष क्वेश्चंस जो थे वो आ, मतलब इंटरनल पोर्शन जो भी चैप्टर पढ़ा था या टॉपिक पढ़ा उससे रिलेटेड नहीं थे, थोड़ा सा उनको बाहरी तरीके से अपन एक्सप्लेन कर लेते हैं। तो यहाँ सबसे पहले बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे रखे हैं उनके बारे में जो अधिकतर कंपटीशन एग्जाम में पूछे जाते हैं। अच्छा फर्स्ट क्वेश्चन है, वन यूनिट में रक्त की मात्रा, मतलब जब ब्लड ट्रांसफर किया जाता है उसको यूनिट में दिया जाता है, और यूनिट में देने का मतलब होता है उसमें एक यूनिट में कितने ग्राम या कितने मिलीग्राम ब्लड की मात्रा होती है। तो यहाँ बात करते हैं, सबसे पहले यहाँ दे रखा है आपको मिलीग्राम दे रखा है, पर दोस्तों ये मिलीग्राम नहीं होगा, ये मिलीलीटर नहीं होगा, ये होगा यहाँ पर 450 एम जो ग्राम ब्लड होता है एक यूनिट के अंदर 450 ग्राम ब्लड होता है, या फिर अपन बोल सकते हैं इसके अंदर कि इसके अंदर अगर मिलीलीटर में ली जाए तो यहाँ बोल सकते हो आप इसको चार सौ सतहत्तर, चार सौ सतहत्तर मिलीलीटर ब्लड पाया जाता है एक यूनिट के अंदर, 477 मिलीलीटर। मैं फिर से बोल रहा हूँ, एक यूनिट के अंदर ब्लड की मात्रा जो होती है 450 ग्राम होती है, four fifty, four hundred fifty grams blood present होता है वन यूनिट के अंदर, या फिर इसको अगर मिलीलीटर में लिया जाता है तो 477 मिलीलीटर ब्लड होता है किसके अंदर, एक यूनिट ब्लड के अंदर। अच्छा दोस्तों इसके बाद में बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन अपना। इसके बाद में है शरीर का द्वितीयक हृदय किसे कहा जाता है, शरीर का द्वितीयक हृदय किसे कहा जाता है। शरीर का द्वितीयक हृदय अपन जानते हैं फर्स्ट हार्ट तो फर्स्ट जो हार्ट होता है उस नॉर्मल हार्ट को बोला जाता है, लेकिन जो द्वितीयक हार्ट जो होता है उसे कहा जाता है सिस्टर्ना काइली को कहा जाता है। कहाँ किसे कहा जाता है, सिस्टर्ना काइली को। ये जो होता है प्रेजेंट होता है अपने एब्डोमेन के अंदर, एब्डोमेन कैविटी के अंदर प्रेजेंट होता है सिस्टर्ना काइली, जिसे हार्ट बॉडी का सेकंड हार्ट भी बोला जाता है। अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, सबसे बड़ी धमनी जो होती है, सबसे बड़ी धमनी मतलब अपन बोल सकते हैं लॉन्गेस्ट जो आर्टरीज होती है वो कौन सी होती है? ये होती है उदरीय पृष्ठ महाधमनी, उदरीय पृष्ठ महाधमनी। इसका मतलब ये बोल सकते हैं डोर्सल आर्टरीज या डोर्सल एओर्टा, जो कहाँ प्रेजेंट होती है? अपने एब्डोमेन पे प्रेजेंट होती है, एब्डोमेन पे प्रेजेंट होती है, जिसे बोलते हैं अपन डोर्सल एरोटा। आगे बात करते हैं सबसे बड़ी सीरा। सबसे बड़ी सीरा जो होती है पश्चिम महाशिरा होती है। कौन सी होती है? पश्चिम महाशिरा, जिसे अपन बोल सकते हैं वेंट्रल वेना कावा भी बोल सकते हैं। जिसे क्या बोल सकते हैं अपन? वेंट्रल वेना कावा भी बोल सकते हैं, सबसे बड़ी शिरा होती है। अच्छा, बात करते हैं न्यूरोजेनिक जो हृदय होता है। दोस्तों अपने बात की थी हार्ट जो होते हैं टू टाइप्स के होते हैं, एक मायोजेनिक और एक न्यूरोजेनिक। उनसे उनको फिर से एक्सप्लेन कर रखा है। तो न्यूरोजेनिक हार्ट जो होता है, न्यूरोजेनिक हार्ट, न्यूरोजेनिक हृदय जो होता है, न्यूरोजेनिक हार्ट जो होता है वो हृदय का स्पंदन जो होता है तंत्रिकाओं के द्वारा होता है। मतलब हार्ट हार्ट जो आपका जो हार्ट बीट होती है, फिर हार्ट का जो सिस्टम होता है, कंडक्शन सिस्टम होता है, वो किसके कंट्रोल में रहता है? नर्वस सेल्स के कंट्रोल में रहता है, मतलब डायरेक्ट ब्रेन के कंट्रोल में रहता है, उसको बोलते हैं न्यूरोजेनिक हार्ट बोलते हैं। इसके अलावा दूसरा है मायोजेनिक हार्ट, दूसरा है इसका मायोजेनिक हार्ट। और मायोजेनिक हार्ट से मतलब होता है मसल्स, मायो मतलब होता है मसल्स, मायोजेनिक मतलब जो मसल से होता है। इसका मतलब अपन बोल सकते हैं हृदय स्पंदन जो होता है विशिष्ट पेशियों के द्वारा होता है, मसल्स के द्वारा होता है। इसका मतलब हार्ट बीट जो होती है या फिर हार्ट जो होता है वो कंट्रोल में रहता है। किसका? एक विशिष्ट टाइप्स, मतलब एक स्पेशल टाइप की क्या होती है, मसल्स होती है, उनके द्वारा क्या होता है, हार्ट जो होता है वो कंट्रोल में रहता है। अच्छा, इसके बाद में अगला क्वेश्चन है, तो अगला क्वेश्चन है अपना, रक्त को कृत्रिम रूप से संग्रहित रखा जाता है। मतलब अपन जानते हैं ब्लड बैंक के अंदर कि ब्लड को अपन क्या करते हैं, क्लॉट ब्लड को अपन पॉलीथीन के अंदर या फिर पॉलीथीन पैकेट्स के अंदर अपन क्या करते हैं, स्टोर करके रखते हैं। तो उसको कितने डिग्री सेंटीग्रेड तापमान पर, टेम्परेचर पर क्या किया जाता है, स्टोर किया जाता है। तो ब्लड को कितने डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर पर स्टोर किया जाता है, वो होता है टू से सिक्स डिग्री सेंटीग्रेड के बिटवीन में। टू डिग्री से सिक्स डिग्री सेंटीग्रेड के बिटवीन में क्या किया जाता है, इसे स्टोरेज स्टोर किया जाता है। तो दोस्तों आज अपने बात की लिम्फेटिक सिस्टम के बारे में, इसके अलावा अपने बात कर ली हार्ट से रिलेटेड जो जितनी भी डिजीज़ होती है डिजीज़ के बारे में बात कर ली। इसके अलावा लास्ट में अपने बात कर ली इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। दोस्तों आप सभी को मेरा ये वीडियो कैसा लगा, आप सभी मेरे, आप सभी मेरे YouTube channel Vikas Yadav science classes पे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके भी बता सकते हैं। इसके अलावा आपको अगर कोई क्वेश्चन पुटअप करना है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट टाइप करके पूछ सकते हैं। तो मेरे चैनल पर बने रहिए दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।